हलो फ्रेंट्स कैसे हो आप लोग स्वागत आपका फिर से हमारे यूट्व चनल पे तो दोस्तों जैसे कि आप सबको पता है कि सुलर गूर्प जो कंपनी है हर संडे को वेबिनार करती है और नए नए हमारे गेस्ट को लाती है जिनसे आप सभी सवाल पूछ सकते हैं और अप हमें कुछ कंपनी के बारे में नहीं अपडेट्स पता चलती है जो कंपनी में हाल फिलाल में जो घटना होती है उन सभी के बारे में हमें न्यूज और अपडेट्स मालूम पड़ती है तो अभी आखरी वेबिनार 12 जुलाई को हुआ था रात को तो उसी टॉपिक पे कुछ में इंपोर्टेंट्स न्यूज अपडेट्स आप सब के लिए निकाल के चुन के लाया हूं जो मैं आप सभी के साथ सेर करना चाहूंगा तो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्ली सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन बटन प्रे आपका पर्सनल इंवेस्टमेंट 200 डॉलर रहेगा तब ही आप बोनस का विड्रॉव कर सकते थे आपके पास जितने भी रेफरेल के तुरू बोनस आय हुए हैं आप उनका विड्रॉव कर सकते थे और या तो आप किनी को फंट ट्रांस्वर कर सकते थे यह पहले था कि मिनि रिक्वेस्ट के बाद कंपनी ने मिनिममम पर्सनल इंवेस्टमेंट को 50 डॉलर कर दिया यानि कि आपका अगर मिनिममम इंवेस्टमेंट 50 डॉलर भी है तो आप जो आपने रेफरेल के थुरू बोनस कमाय हुए हैं अर्न कियो हैं आप उन्हें विड्रॉव कर सकते हैं और इनुवेटिव सेनटर बनाने के लिए जो important four documents चाहिए थे, चार दस्तावेज चाहिए थे innovative center का काम सुरू करने के लिए, तो उन्हों से उन्होंने तीन दस्तावेज हासिल कर लिए हैं, और चौथा वां आखरी दस्तावेज वो उन्होंने 6 जुलाई को अपलाई किये थे तो वो भी उन्हें जल्दी मिल जाएंगे और जिसके बाद कंपनी का इन्वेटिव सेंटर का काम जल्दी से जल्दी शुरू हो जाएगा तो अब चलते हैं तिसरे अपडेट की तरफ तो तिसरा अपडेट निकल के यह यह आ रहा है दोस्तो कि जहां पर इन्वेटिव सेंटर का काम स्टार्ट होगा जहां पर इन्वेटिव सेंटर का काम जाए जाएंगे जिससे की हमारे जो कंपनी के पाटनर्स और को ऑनर्स हैं वो सभी घर बैठे ही देख पाएंगे कि हमारे इनुगेटिव सेंटर का कार्य कैसा चल रहा है वहां पर जो पहला एटी भी जो रखा जाएगा जो पहला concrete भी भी साय जाएगा वो भी वो घर बैठे बैठे ही देख सकते हैं क्यूंकि बहुत से लोगों का यह कहना होता है कि Company कहां काम सुरू कर रही है कैसे कर रही है ना ही यह हमें पता चल रहा है ना ही हमें ये निट पे मिल रहा है तो ये उनके लिए है ताकि हम सभी बैठ कर घर बैठे देख सके कि असलियत में company काम कर रही है तो यह था तिसरा अपडेट अब चलते हैं चौथे की तरफ तो चौथा अपडेट यह है कि जुलाई 29 यानि 29 जुलाई जो आने वाला है वो आखरी डेट है तेरावे स्टेज का यानि कि जो तेरा स्टेज है वो 29 जुलाई तक ही है 29 जुलाई के बाद यह कंपनी अपने नेक्स्ट स्टेज में इंटर कर जाएगी यानि चौदवे स्टेज में इंटर कर जाएगी और जिसके साथ साथ जो कंपनी के इंवेस्टर है उनके उनका रिस्क भी कम हो जाएगा क्योंकि कंपनी अगर आगे बढ़ती है तो का है अधिक लाब के साथ निवेस करने का जिन्होंने अभी तक कंपनी में निवेस नहीं किया है यह था चौथा अपडेट अब चलते हैं दोस्तों पांच वे अपडेट की तरफ तो पांचवा और पांचवा अपडेट निकल कर यह आ रहा है कंपनी के तरफ से कि जो पार्टनर कलब है न्यू पार्टनर कलब जो कंपनी के थुरू निकला हुआ है उसमें जो ओफर चल रहा है कि अगर अभी आप एक महिने में दिया हुआ टार्गेट एचीव कर लेते हो तो आपको अगले तीन महिने तक वो टार्गेट एचीव ना भी करो तो भी आप पार्टनर कलब में पार्टनर कलब के भागिदार बने रहोगे अगर ये महीने अगर आपने काम नहीं किया बस ये ओफर इसी महीने है अगर इस महीने अगर ये महीना बीद गया तो इसके बाद आपको तीन महीने तक लगातार वो सभी टारगेट पूरे करने होगे जो कंपनी द्वारा दिये गया है उसी के बाद आप कंपनी के पार्टनर क्लब में जोइन होना चाहते हो तो आप यह आपके पास अच्छा मोगा है बस एक माहिने ही काम करके आप पाथनर क्लब में पाथनर क्लब के भागेदार बन सकते हो यह था पांचंचे ब्डेट अब जलते हैं चट्थे अपडेट की तरफ तो चट्था अपडेट यह दोस्तों कि बहुत सारी लोगों का कहना था कि जो यूटूब या इंटरनेट पे कंपनी के चैनल या वेब साइट है उन पर हिंदी और ये इंग्लीज में भी ये हिंदी और इंग्लीज में भी जानकारी कंपनी ने आस्वासन दिया है कि बहुत जल्दी यूटूब और इंटरनेट पे जो भी चैनल और वेब साइट है उस पर हिंदी और एंग्लीज दोनों ही लैंग्वेज में सारी जानकारी मुहिया कराई जाएंगी उसके लिए तैयारी चल रही है यह था चट्था अपडे नया आफिस इंडिया में वो कोरोना वायरस के चलते काफी थोड़ा लेट हो चुका है तो इसमें घवराने वाली कोई भी बात नहीं है इस पैंडेमिंग के चलते बहुत सारे काम धीरे हो गया है लेकिन हमारा काम अभी तक रुका नहीं है इसका काम चल रहा है और जल्दी काम करने वाला कोई अच्छा आइडिया है आप लोगों के पास कि हमारा ओफिस जल्दी खुल सके इंडिया में तो आप उसके लिए भी कंपनी को सुझाओ लिख सकते हैं इमेल पर यह था साथवा अपडेट अब चलते हैं दोस्तों लास्ट आप बात करेंगे चलते चलते इंटर्नल एक्षेंज के बारे में दोस्तों बहुत से लोगों बहुत से लोग यह बोलते रहते हैं कि इंटर्नल एक्षेंज कब आएगा यह इसमें क्या होगा क्या करेंगे इसमें यह आएगा भी कि नहीं आएगा तो दोस्तों मैं आप सबसे यह कहना चाहूंगा कि पारे में मैंने पिछले वीडियो में भी बात की थी लेकिन मैं आज फिर से इसके बारे में आपको कुछ बताना चाहूंगा कि इंटर्नल एक्षेंज चाहे तो कंपनी अभी भी ला सकती है वो अभी भी इंटर्नल एक्षेंज ला सकती है लेकिन यह कंपनी अगर अपना फैन आई प्यों बेची कि यह उस पर डिपेंड नहीं करती है यह फाइनेंसियल टार्गेट पर डिपेंडड है अगर यह अपना फाइनेंसियल टार्गेट जब तक पूरा नहीं करती है तब तक यह इंटर्नल एक्षेंज नहीं ला पाएगी और इंटर्नल एक्षेंज रहा लान चाहूंगा कि जब इंटर्नल एक्षेंज आएगा तो यह आप जब अपने आप आई प्यों को जब आप सेल करना चाहोगे तो आप तो यह दूसरों को तो सेल करो गोई करोगे अगर अगर कोई दूसरा खरेदार ना भी मिलता है तो आप इसे कंपनी को भी बेश सकते हो यह क परिशान ना हो कि इंटर्नल एक्षेंज करवाएगी कंपनी के बारे में कोई भी नेगेटिविटी ना फैलाए अच्छे से आप अपना वर्क करें लोगों के बारो यह लोगों को इसके बारे में बताएं ताकि हमारा फाइनेंसियल स्टेज जल्दी से जल्दी पूरा हो और हम जल्दी से इंटर्नल एक्षेंज में जा पाएं आसा घरता हूं कि आज की जानकारी आपको अच्छी लगी हुई हो कुछ अच्छा लगा हो आप लोग को तो चैनल को लाइक करें यह सब्सक्राइब करें और अपने सारे डाउन लाइन में इसके बारे में सब को सेर क करें ताकि उन लोगों को भी पता चल सके यह कंपनी के सारे अपडेट तब तक के लिए धन्यवाद मिलते हैं आगी की वीडियो में अगली अपडेट के साथ जैन